हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका रिवाइव Coding में। यहाँ हम देखेंगे हम किस तरीके से एक पेज से दूसरे पेज के बीच में लिंक्स के थ्रू नेविगेट कर सकते हैं। अभी तक हम डायरेक्ट navigation कर रहे थे, मगर अब हम लिंक्स के थ्रू करेंगे, राइट। इसके लिए मैंने क्या किया हुआ है, अगर आप मेरे कोड में आओ, ठीक है, तो यार मैंने यहाँ एक NavBar नाम का कंपोनेंट बनाया हुआ है, ठीक है, और इसके अंदर बस मैंने यूएल टैग लिया हुआ है, ठीक है, और यूएल टैग के अंदर दो एल I tag लिए हुए हैं, और इसके अंदर जिस तरीके से एच रेफ होता है, एच रेफ टैग को लिया हुआ है, और यहाँ हमने दो अपने लिंक्स बनाए हैं, ठीक है। पहला जो मेरा है वो होगा होम पेज का, ठीक है, जो मेरे को अपने रूट पाथ पे लेके जाएगा, और दूसरा होगा मेरा अबाउट पेज का, जो मेरे को अपने अबाउट पेज पे लेके जाएगा, ठीक है। अभी क्यों लेके जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ इसके राउट्स क्रिएट किए हुए हैं, ठीक है। राउट्स के अंदर हमने होम पेज के लिए भी राउट क्रिएट किया हुआ और अबाउट पेज के लिए भी राउट क्रिएट किया हुआ है, ठीक है। अभी के टाइम पे अगर हम अपने यूआई पे जाएं, ठीक है, तो यूआई पे आपको कुछ ऐसा सा दिखेगा, और यहाँ मेरे दोनों लिंक आपको दिख रहे हैं, एक होम पेज का है, एक अबाउट पेज पे। अगर मैं अबाउट पेज पे क्लिक करूँ तो मैं यार अबाउट पेज पे चला जाऊँगा, और अगर मैं होम पेज पे क्लिक करूँ तो मैं होम पेज पे चला जाऊँगा। मगर यहाँ एक छोटा सा कैच है, वो ये है कि अगर आप यहाँ देखोगे, ये जो छोटा सा गोल सा आपको दिख रहा है जो रीलोड द पेज है, राइट, अगर मैं इस अबाउट पेज पे क्लिक करूँ तो स्विच तो हुआ, बट यार पेज मेरा दोबारा से रीलोड हो गया, ठीक है। अगर मैंने होम पेज पे आया तो देखो यार मेरा पेज दोबारा से रीलोड हो गया, राइट। और React का हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि मैं इस रीलोड वाली चीज़ को नहीं चाहता, ठीक है, मैं नहीं चाहता कि यार मैं जब एक पेज से दूसरे पेज के बीच में नेविगेट करूँ तो मेरा पेज हो रीलोड, राइट। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यूज़ करना पड़ेगा लिंक टैग का, ठीक है। तो हम आएंगे अपने उस पेज में जहाँ के हमने अपने लिंक्स डिफाइन किए हैं, मतलब हमारा NavBar, और यहाँ मैं इंपोर्ट करूँगा लिंक टैग को, ठीक है। मैं लिखूंगा import link tag from React Router DOM. अब मुझे क्या करना है, कुछ नहीं करना है यार, बस मुझे यहाँ जो मेरा ए टैग है, ए टैग को रिप्लेस कर दूंगा मैं लिंक टैग से, और यहाँ भी रिप्लेस कर दूंगा लिंक टैग से। और फाइनली यहाँ जो मैंने एच आर एफ लिखा है, इस एच आर एफ को हम रिप्लेस कर देंगे टू से। यहाँ भी हमने टू कर दिया और यहाँ भी हमने टू कर दिया और बस काम हो गया, ठीक है। अब मैं अगर अपनी यूआई पे जाऊँ और यहाँ इस अबाउट पेज पे क्लिक करूँ तो आप देखोगे कि यार हम अपने अबाउट पेज पे मूव कर चुके हैं, और मैंने अगर होम पे क्लिक किया तो हम होम पे मूव कर चुके हैं। बट जरा कैच देखो यहाँ कि भाई ये जो रीलोड वाला पेज है अब ये रीलोड नहीं होता, मतलब कोई रीलोड नहीं हो रहा और मैं एक पेज से दूसरे पेज के बीच में बहुत आसानी से नेविगेट कर रहा हूँ, ठीक है। सो दिस इज हाउ कि भाई हम navigation इंप्लीमेंट करते हैं बाय यूजिंग लिंक टैग। तो यार नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि यार अभी हम यहाँ से एक पेज से दूसरे पेज के बीच में नेविगेट तो कर रहे हैं, मगर अभी ये पता नहीं चल रहा कि भाई कौन सा पेज एक्टिव है, ठीक है। तो उसको कैसे अप्लाई करेंगे उसको हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए have a nice day and good bye.